नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चेनल में दोस्तों आज की इस वेडियो में हम बात करने बाले हैं छे, साथ और आठ अपरील तूला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आप सभी को बता दें कि पिछले दस सालों से आपके सर पर यह देवी अपनी किरपा बरसा रही है जी हाँ दोस्तों और दोस्तों आने वाले यह तीन दिनों के अंदर अब जो बड़ी महतपुन घटना आपको देखने को मिलेगा दोस्तों आप भूल कर भी इन घट काल में अब एसा चमतकार होगा कि दोस्तों आने वाले तीन दिनों के अंदर अब दिन दोगोनी और रात चोगोनी तरकी करने वाले हैं जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दें कि इस माताराने के असिरवास से आप सभी के जीवन काल में अब चार चांद लगने वाली है ज हाँ दोस्तों और दोस्तों अगर आप इन बातों को ध्यान रख लेंगे तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि पिछले समय के सारी एक्छाएं आपकी पूरी हो जाएंगे जो भी आपकी चिंताएं हैं वे सभी खत्म हो जाएंगे और दोस्तों जो आपके मन की मुरार हैं दो नुसमन जलते थे तो वो दोस्तों अब पागल हो जाएंगे जिहां दोस्तों आपको बता दें कि आने वाले तीन दिनों कार्षिम्रे आप सभी के लिए जीवन काल के लिए किसी वर्दान से कम नहीं होगा जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि यहां माता पिछले दस सालों से रक्षा कर रही है जिहां दोस्तों और आपको इनका भनक भी अभी तक नहीं लग सका है लेकिन दोस्तों वो कहते हैं कि जो लोग अच्छे कर्म करते हैं उनके साथ इस्वर भले ही साक्षात ना हो पर जीहां दोस्तों और आपके जीवन काल में या माता वो बड़ा चमतकार करने वाले हैं वो बड़ी खुश खबरी देने वाले हैं जिनसे दोस्तों आप सभी का भाग बदल जाएगा जीवन बदल जाएगा जीहां दोस्तों और जो लोग आपके दुख को देखना चाहते थे दोस्तों या समय वो देखते ही रह जाएंगे जी हाँ दोस्तों आप इतने बड़े तरेकी को प्राप्त करने वाले हैं कि दोस्तों उनके जीवन काल में हरकम पमचने वाले हैं जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह समय जो बड़ी खुस ख़बरी आपको इन दिनों में मिलने वाले हैं दोस्तों सुनकर घर और आपके परिवार खुसी से उचल पड़ेंगे पर दोस्तों इन चार बातों को ध्यान रखना आपके लिए सबसे बड़ा जिमेदारी होगा सबसे बड़ा दाईत होगा इसलिए दोस्तों इस वीडियो को आप भूल से भी मिश न करें और सुरू से अंत तक ध्यान से दिखिएगा जी हाँ दोस्तों उसे पहले दोस्तों जो भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराशा लैक जरूरी कीजिएगा और दोस्तों कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से हिर्दे भावशे जै मातादी जरू लिखेगा दोस्तों मातारानी की आज सिर्वाद योही सदिव आप सभी के जीवनकाल में प्राप्त होगा संकटों से आपको मुक्ती प्राप्त होगी संकट परिसित में आपको रास्ता मिलेगा और खुसिया आना प्राराम हो जाएगा जिहां दोस्तों और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब ने किये हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथी बिल आइकन को प्रेस करके और पर स्लेट कर लें जिसे की दोस्तों ऐसे ही ग्यान वर्दक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंश के जी हां दोस्तों तो यह दोस्तों बात क करते हैं स्री कृष्ण जी की एक बहुत ही अच्छे मुल्यवान ग्यान से एक बहुत ही अच्छे विचार से जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा सकती जागरित होगी कि दोस्तों भगवान स्री कृष्ण जी की एक भक्त अपने जीवन काल में बहुत ही उदास हो चुके थे और अपने पर्भु से स्री कृष्ण जी से यह बात कहते हैं कि हे पर्भु सच कहूं तो तेरे शिवा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है तो दोस्तों यह बात उनके दिल से निकली और भगवान स्रीक्रिशन जी पर कटो कर उन्हें ग्यान देते हैं कि उदास नहूँ मैं तेरे साथ हूँ सामने नहीं पर आस पास हूँ पलकों को बंद कर और दिल से याद कर मैं कोई और नहीं तेरा विश्वास हूँ और भगवा कि परभा मत करो करो वो जो उचित हो जो तुम चाहते हो जिसमें तुम खुश हो याद रखना जिंदगी तुम्हारी है लोगों की नहीं जिहां दोस्तों यह बात सुनकर उसकी भक्त की सारी परिसानिया खत्म हो जाती है और मन उसका बहुती जादा हलका हो जाता है तो दो दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि यह तीन दिनों के शमय अबदी में मालक्षमी आपके जीवन काल में आपके पारवारी जीवन में परते एक छेतर में क्या-क्या खुश खबरियां करने वाले हैं क्या-क्या काम्याबी आपको यह शमय देने वाले हैं बात करते हैं पूर संभावना है किसी निकट समंदी के साथ चरही कलत प्यमियां भी दूर होगी तदिक व्यस्ता के कारण घर पर अधिक समय नहीं व्यतित कर पाएंगे पर तु आपने बहुत ही महत्पुन कार्यों को निप्टाने से प्रिशनता और शुकुन रहेगा यह समय निवेश करना प्रावनाओं में आकर ना लें प्रैक्टिकल होकर निर्ने लेने से आपको निश्चिती सफलता मिलेगी अपने कारे सेली में परिवर्टान लाने से आप बहतरिन तरीके से अपने कारे को अंजाम दे पाएंगे अगर आप प्रपरटी की खरित परोग समंदी कोई कार करने जा रहे हैं तो समय बहुत ही अनुकुल है नजदे की समंधियों के साथ चली गलत प्यमिया भी दूर होगी आपका युणावत तरीके से कार करना तिधा सकारत्मा सोच रखना आपको कोई भी नेरे लेने से सायक रहेगा परिवार के साथ किसी महतपुन मुद्य पर आपकी सल महतपुन और खुसी परदान करेगा आज किसी परवासाली व्यक्ति से मुलकात होगी तथा आपको कोई नई जानकारियां भी मिलेगी विद्यारत्यों को ध्यान अपनी पढ़ाई पर फोकस रहेगा इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ शाबदानियां भ और अमल करना आपको कोई गल्वतीक होने से बचाएगा आपके लिए बहुत ही अनुकुल शमी है इसका उचीत सद्वियुक करें सोसल मेडिया के जरी आपको व्यवसा समंदी नई उपलवदियां हासिल हो सकती है किसी भी तरह की कानुन पचले में ना फसें खास दूर पर पर ट्रफिक नीमों का जरूर पालन करें किसी ने इदिकि समंदिक के विवाई समंद में समस्या आने से मन कुछ परिशान रहेगा वरतलाप करतेश में साब्धानी बरतें दोस्तों कारिचे चेतर में पबलिंग डेलिंग और मार्केटिंग समंदिक कारी में भी बहुत ही ध्यान दे या समय फायदेमन इसती बनी हुई है दोस्तों वैपसा में पिछले कुछ समय से चल ही समस्याओं का शमधान मिलेगा फिर आपने सीथ होकर अपने कारें पर ध्यान दे पाएंगे और तो किसी भी नए काम को शुरू करने से उससे पहले समधित उचित जानकारी हास साथे साथ आपको अपने मेहनत का उचित पर ना भी हासिल होंगे वहीं दोस्तों आपके लव लाइप के बारे में बात करें तो पती पतनी आपसे समान जज़ उचित बना कर रखें था एक दूसरी की भावनाओं को कदर करें प्रेम समंध में मधुर्ता बनी रहेगी साथ साथ बेहोतर समंधों का खुलाशा हो सकता है इसलिए एसी गत्ति विदियों से दूर रहें जीवन साथी तता घर परिवार के परती आपका सहयोग और समर्पन की भावना घर के माहुल को पहुती सुखनामा बना कर रखेंगे लव पार्टनर की भावनाओं को ध्यान में र सकती है विवस्तित दिनचारिया रखें साथे साथ वियोगा और विवाम पर ध्यान दें आपके उपाय के बारे में दोस्तों आज की जो उपाय हैं आप सभी को बताने वाले हैं दोस्तों या चार गुरुबार या फिर चार सुक्रवार के दिन कर लेंगे तो दोस्तों प्रशक के दिन काली चीटियों को सकर या चीनी खिलाने से इसे भी आप dropping लाग मिलेंगे जी सची दिलषे कंप्स में जय मालत में जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवाद